BRS नेता k kavitha को बड़ा झटका लगा है। राउज एवेन्यू कोर्ट ने आज अपना फैसला सुनाते हुए उनकी जमानत याचिका को नामंजूर कर दिया, यानी कि कविता अभी तिहाड़ जेल में ही रहेंगी। बता दें, कविता की अंतरिम जमानत याचिका पर राउज एवेन्यू कोर्ट ने आज फैसला सुनाया। शराब घोटाला से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में एड ने कविता को 15 मार्च को गिरफ्तार किया था। BRS नेता k kavitha ने सीबीआई की जेल में पूछताछ के फैसले को कोर्ट में चुनौती दी है, जिस पर राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई हुई। उनके वकील ने कोर्ट को बताया कि उन्होंने शुक्रवार 5 अप्रैल को अदालत के उस आदेश को चुनौती दी है जिसमें सीबीआई को कविता से न्यायिक हिरासत में जेल में पूछताछ करने की इजाजत दी गई है। BRS mlc kavitha के वकील नितेश राणा ने कहा कि सीबीआई ने कविता को अर्जी के बारे में सूचना नहीं दी और उनके पक्ष सुने बिना ही कोर्ट ने आदेश पारित कर दिया। फिलहाल k kavitha दिल्ली आबकारी नीति में कथित घोटाले के मामले में तिहाड़ जेल में बंद है और राउज एवेन्यू कोर्ट ने सीबीआई को उनसे जेल में पूछताछ करने की इजाजत दे दी है। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने k kavitha को 15 मार्च को कथित आबकारी घोटाले के मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में हैदराबाद के बंजारा हिल्स स्थित उनके घर से गिरफ्तार किया था। वह अभी न्यायिक हिरासत में है। सीबीआई की याचिका पर अदालत ने पूछताछ वाला आदेश जारी किया। जांच एजेंसी ने न्यायिक हिरासत में कविता से पूछताछ करने की अदालत से अनुमति मांगी थी। ईडी और सीबीआई के मामलों के लिए विशेष न्यायाधीश कोवरी बावेजा ने एजेंसी को कविता से पूछताछ करने की अनुमति दे दी। सीबीआई ने अपनी अर्जी में सह-आरोपी बुची बाबू से बरामद मोबाइल फोन पर व्हाट्सएप बातचीत और एक भूमि सौदे से जुड़े दस्तावेजों के सिलसिले में कविता से पूछताछ करने एवं उनका बयान दर्ज करने की अदालत से अनुमति मांगी थी। चूंकि कविता पहले से न्यायिक हिरासत में है, इसलिए जेल में उनसे पूछताछ के लिए अदालत की अनुमति की जरूरत थी। कविता के वकील नितेश राणा ने कहा, आरोपी को सुनने का अवसर दिए बिना आदेश पारित किया गया। कविता 46 ने अपने 16 वर्षीय बेटे की परीक्षाओं का हवाला देते हुए अंतरिम जमानत पर उन्हें कविता को रिहा करने का गुरुवार को अदालत से अनुरोध किया था। तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की बेटी कविता पर साउथ ग्रुप की एक प्रमुख सदस्य होने का आरोप है, जिसने दिल्ली में सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी आप को राष्ट्रीय राजधानी में शराब के लाइसेंस का एक बड़ा हिस्सा प्राप्त करने के एवज में 100 करोड़ रुपए की कथित तौर पर रिश्वत दी थी। कविता को पिछले मंगलवार को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया था।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।